हेलो हाई नवस्ती आदा सस्रियाकाल नौलेज मत्रा के एक और नए और अमेजिंग एपिसोड में मैं दिशाव सभी का स्वागत करती हूँ आपने गूगल बॉय कॉटिल्य पंडित के बारे में बहुत सुना होगा हर्याना की करनाल का नन्हा सा कॉटिल्य अल्फबेक्स और काउंटिंग पंड़ने की उम्र में न जाने कितने विश्यों से जुड़े सवालूबा चुटके में उत्तर ले दिता था उसने अपने स्टैलेंट से दुनिया को दंग कर दिया था लेकिन अब हम आपको बता रहे हैं एक ऐसी दादी के बारे में जो गूगल दादी के नाम से जानी जाती है कौन है ये दादी और क्यों उन्हें गूगल दादी के नाम से बुलाया जाता है आए जानते हैं हमारे फाक्ट नमबर वन में गूगल दादी का अस्ति नाम सीतापती पटेल है और वह करीब 65 साल की है इस सुम्रत तक आते आते लोगों की याताश कमजोर होने लगती है लेकिन इसके विलट सीतापती पटेल का दिमाग उनका इतना साथ देता है कि उनका मुकाबला गाव के नौजवान भी नहीं कर पाते उनके अधिकारे से लेकर विधायक और थाने से लेकर सैक्रो तरह के जरूरी हेलप लाइन नमबर सुमानी याद है सीतापती की प्रतिमा उन्हें देश भर में फिमस कर चुकी है इतना ही नहीं खुद प्रधान मंतरी नरेंडर मोधी तक गुगल दाधी की सरहना कर चिके है मिर्जापर जिले में चुनारत हसलक शित्र के परसुरामपुर गाव की रहने वाली गुगल दाधी सभाव से हसमुक और संदा दिल है वह समाद सिवा कर लोगों की मदद भी करती है हाला कि दाधी पड़ी लिखी नहीं है लेकिन अच्छे अच्छे पड़े लिखे लोगों को फेल कर दीती है वो एक ऐसी human directory है जिने अपने जिले के साथ आसपरोस के जिले के थानी, अधिकारी, नेता और कई हेल्प लाइन नमबर भी याद रहते हैं गुगल दाधी ने सच भारत मिशन के प्रती जनता को जाकरुप करने के लिए एक गी धील लिखा है इसके लिए PM मोदी ने भी उनकी तारीफ की आम तोर पर ऐसा माना जाता है कि एक पेड़ पर एक ही तरह का फल लग सकता है लेकिन ऐसान नहीं है दुन्या में एक जगा ऐसी भी है जहां एक ही पेड़ पर 40 सरह के फल लगते हैं अमेरिका में एक विज्यल आर्ट के प्रोफेसर ने ऐसा अद्वत पौधा तयार किया है जिस पर 40 प्रकार के फल लगते हैं यह अनो का पौधा ट्री ओफ फॉटी के नाम से शेहर में मशूर है इसमें बेर, सातूल, खुबानी, चेरी और नेक्टराइन जैसे कई फल लगते हैं आए जानते हैं इस बारे में हमारे फाक्ट नमबर टू में अमेरिका में एक ऐसा पेड़ है जिसमें 40 अलग अलगतरा के फल होते हैं इस पेड़ का नाम ट्री ओफ वोटी है इस अनों के पेड़ को देख कर हर कोई हैरान है अमेरिका एक्सपोर्ट्स ने इस ट्री ओफ वोटी फूर्ट का विशकार कर कृशिक शित्र में आधुनिक तकनीक का भैतरी नमूना पेश गया है जिस पर एक साथ 40 तरह के फल लगते हैं हाला कि इसकी तैयारी काफ़ी पहले से चल रही थी दरसल कृशिक एक शित्र में आने वाले नए तकनीकों के कारण ट्री ओफ वोटी का सपना साकार हो पाया है नियॉक के रहने वाले सैम वॉन एकिन जो कि सेरा की उस विश्विद्धाले के विज्वर आस के प्रोफेसर है उन्हें इस अनूटे पेड का विचारा है उन्हें खेती बाड़ी में विशेश तिल्चस्पी थी प्रोफेसर सैम ने ग्राफ्टिंग नामक तकनीक से ये कारणामा किया हाला कि पेड पर फर लगने में कई वर्ष का समय लगा एसनों के पेड पर खुबानी, पंप, चेरी, बाड़ाम, आड़ू जैसे चालिस वल एक साथ लगते हैं आम से लेकर अमरुद, जामुन, केला और सेब तक उग जाते हैं प्रफेसर ने 2008 में विविन्द पेडों की शाखाओं को एक साथ जोर कर अपने पहले बहु फलो वाले पेड की तयारी की थी ग्राफ्टिंग तकनीक में पहले तो पेड की एक तहनी को कली समेट अलग-अलग किया जाता फिर जारे के मौसम में इसे मुख्य पेड में छेकर रोब दिया जाता है इस पेड की कीमत भी किसी को हैरत में डाल सकती है रिपोर्ट के मुताबिक इसकी कीमत 19 लाख रुपे के करीब है प्रफेसर वैन एकन ने देश के सातराच्यों में 16 पेड लगाए है स्टैंफोर्ट पब्लिक आर्ट कमिटी से जुड़े कुछ और एक्सपोर्ट्स ने भी ऐसे पेडू का अविशकार किया है यह धर्ती जितनी खूबसूरत है उतनी रहसमें भी है और उतनी ही रोचक भी है आपने अपनी लाइफ में कभी ना कभी इस दुन्या से जुड़े कुछ ऐसे रोचक फैक्स के बारे में सुना होगा जिसे सुनते ही आप हैरान होगे होगे अब ऐसा है कुछ महाराश्र की राज्किय पक्षि के साथ भी है बताया जाता है कि ये पंच्षी कभी भी जमीन पर पैर नहीं रखता आईए जानते हैं इस बारे में हमारे फाक्ट नमर थ्री में पको जानकर हैरानी होगी कि भारत के महाराश्र राज्किय पक्षि हर्याल एक ऐसा पक्षि है अपना पैर कभी धरती पर नहीं रखता है इन पक्षियों को उचे उचे पेड़ वाले जंगल पसंद है ये अकसर अपना गुसला पीपल और बर्गर के पेड़ पर बनाते हैं अलिकतर हर्यल पक्षि जून में ही पाय चाते हैं इस पक्षि के बारे में माननेता है कि ये धरती पर कभी भी पैर नहीं रखता यदि ये धरती पर उतरता भी है तो अपने पैरों पर लकड़ी का टुकड़ा लेकर उतरता है एवं उसी पर बैठता है ये पक्षि भोतायत में पाया चाता है इस पक्षी का आकार 29 सेंटीमीटर से लेकर 33 सेंटीमीटर तक होता है दथा इसका वसंद मात्रट 225 ग्राम से 260 ग्राम की बीच होता है यह एक सामाजिक प्राणी है और जूर्णों में ही पाय जाते हैं इनके पंकों का फैलाव 17 से 19 सेंटीमीटर लंबा होता है इनके शरीर का रंग हलका पी लहरा होता है जो की ओलिफ के फल से मिलता चिलता होता है इनके सर के उपर हलकी नीले भुरे रंग के बाल होते हैं इनकी आखी काले रंग की होती है जिसके आसपास लाल रंग की रिंग होती है हर्यल पक्षी के पैर चमकीले पीले रंकी होते हैं और हर्यल पक्षी को उच्छी उच्छी पेड़ वाले जंगल पसंद है ये सदाबार जंगलों में पाई जाते हैं ये अकसर अपना गोसला पीपल और बर्ग की पेड़ पर बनाना पसंद करते हैं पोजयों के तलाश में यह उड़ते हुए शहरों के पार्क में भी अक्सर देखी जाते हैं हर यल पक्षी दुस्री कबूतरों की तरह ही सामाची पक्षी होते हैं यह भी कई पक्षियों की जुन में रहते हैं इनका सबसी छोटा ग्रूप, सबसी छोटा समूह, पास्ते दसकबूतरों का होता है। नौलेज मंत्रा के आज के हमारे इस एपिसोड में फिलहाल के लिए इतना ही। आप सिफ फिर मुलाकात होगी नौलेज मंत्रा के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए हस्ते रहें मुस्कुराते रहें और देख्ते रहें बीस्य न्यूज नमस्कार